अच्छा, ध्यान से सुनना है। ईश्वर ने आपको जैसा भी बनाया हो, पर आप बहुत खूबसूरत है और इसी खूबसूरती में निखार लाने के लिए इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि मैं जब भी यूट्यूब पर आऊँ ना तो सबसे पहले आपसे मिलूँ। ठीक है, जल्दी से अच्छी से स्माइल दे दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
Hello friends, welcome to Reena Vyas channel. कैसे हैं आप सब? अगर आप ब्राइड है, दुल्हन बनने जा रही है, तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना, क्योंकि ये बहुत ही अमेजिंग वीडियो होने वाला है, खास करके ब्राइड के लिए जो दुल्हन है, जिसकी शादी होने जा रही है, उसके लिए बहुत ही अमेजिंग वीडियो है। जब तक आपकी स्किन क्लीन नहीं होगी, आपकी स्किन में ग्लो नहीं होगा, आपकी स्किन में प्रॉपर हाइड्रेशन नहीं होगा, आपकी स्किन की डेड लेयर जब तक क्लीन नहीं होगी, तब तक आप अगर मेकअप भी करोगे, कुछ भी फेस पे लगाओगे तो उसका भी असर नहीं दिखेगा, क्योंकि कोई भी गंदी जगह पे हम कोई भी काम करते हैं तो उसका रिजल्ट नहीं आता है। उसका क्लीन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अगर स्किन आपकी क्लीन होगी, प्रॉपर हाइड्रेशन होगा स्किन में, स्किन आपकी ग्लोइंग होगी, तो मेकअप भी निखर के आपकी स्किन में आएगा और इन चीज़ों को लोग नोटिस भी करेंगे। मेकअप का भी ग्लो बढ़ता है जब आपकी स्किन ग्लोइंग होती है, जब आपकी स्किन सुंदर होती है। तो आज एक ऐसा ही फेस और बॉडी लेप मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ। ये लेप इसलिए है क्योंकि लेप को आप रोज लगा सकते हो। देखिए, आपकी स्किन का कलर क्या है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इस चीज़ से पड़ता है कि आपकी स्किन कितनी हेल्दी है, आपकी स्किन में कितनी शाइन है, चाहे आप सांवले हो, चाहे आप काले हो, चाहे आप गोरे हो, लेकिन स्किन आपकी हेल्दी होनी चाहिए। तो जल्दी से वीडियो को देखिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह की नेचुरल चीज़ें बहुत सारी, ढेर सारी चीज़ें मैं आप लोगों के लिए लेकर के इस चैनल पे आती हूँ। तो ऐसे यूज़फुल, अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपसे नहीं छूटे, इसके लिए आपको क्या करना है, सिर्फ आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, पास में बेल आइकन को हिट करना है और वीडियो को आपको लाइक करना है। और अगर आपके कोई क्वेश्चंस हो तो आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं।
तो चलिए अब हम हमारा फेस लेप बनाना स्टार्ट करते हैं। नीम की पत्तियां ली है जो एक्ने को ट्रीट करती है, इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। ये आपकी स्किन में जो भी इरिटेशन होता है उसको ख़त्म करती है, साइन ऑफ एजिंग को ख़त्म करती है। फिर हमने यहाँ पे मूंगफली के दाने लिए, इसमें फैटी एसिड्स होता है, ये चेहरे की स्वेलिंग को कम करता है, इसमें प्रोटीन होता है जो आपके ग्लो को बढ़ाता है और स्किन को भी सेफ रखता है। मेथी दाना लिया है, मेथी दाना मॉइस्चराइज़ करता है, एक्सफोलिएट करता है स्किन को। मसूर की दाल का पाउडर डाला है, ये भी स्किन में से pigmentation को हटा हटाता है और स्किन को सॉफ्ट बनाता है, बेदाग बनाता है। आलमंड में तो एंटीऑक्सीडेंट होती है, विटामिन ई होता है और ये आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी करती है, फेयर करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है। उसके बाद मैंने यहाँ पे सौंफ डाली है।
तो सौंफ में copper, potassium, calcium, zinc, magnesium, iron बहुत सारी चीज़ें होती है जो आपकी स्किन में से ब्लेमिशेस को निकाल के स्किन को स्मूथ बनाती है, स्किन को एक्सफोलिएट भी करती है। उसके बाद कच्ची हल्दी का यूज़ किया, आपको पता ही है गाइस, कच्ची हल्दी जो होती है वो एंटीऑक्सीडेंट होती है और ये आपकी स्किन में से जो भी प्रॉब्लम्स है उसको दूर करती है। उसके बाद मैं यहाँ पे नारियल का गोला लिया है, सूखा हुआ नारियल का गोला। ये आपकी स्किन को बहुत अच्छी तरह से मॉइस्चराइज़ करेगा। यहाँ पे मैंने कीस लिया है, ये अच्छी तरह से स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के साथ साथ स्किन को स्क्रब भी करेगा, आपकी स्किन में बहुत ही ज़्यादा ग्लो आएगा। पपीता लिया है क्योंकि पपीते में पेपिन होता है और ये आपकी स्किन में से pigmentation, झाइयाँ, जो कुछ भी प्रॉब्लम्स है सबको दूर करता है। गुलाब जल मैंने डाला है यहाँ पे जो टोनिंग का काम करता है। आप गुलाब की पत्तियाँ भी नेचुरल ले सकते हैं। ये आपकी सारी चीज़ें इतनी अच्छी मिक्स हुई है। उसके बाद मैंने यहाँ पे मिल्क ऐड किया है। मिल्क में लैक्टिक एसिड होता है, ये क्लिनजिंग का भी काम करता है, स्किन ग्लोइंग का भी काम करता है और मॉइस्चराइज भी करता है। ये आपका पैक बन के तैयार हो गया है। ये आपकी स्किन में से pigmentation को हटाएगा, रेडनेस को हटाएगा, पफी आइज़ को हटाएगा, डार्क स्पॉट्स को हटाएगा। आपकी स्किन में एक्जिमा है, अगर मेलास्मा है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो गई है, मॉइस्चराइज नहीं है, जितनी भी प्रॉब्लम्स है सबको हटाएगा। पर आपको इसका रेगुलर यूज़ करना पड़ेगा और जिस मेथड से मैंने इसका यूज़ किया है उसी मेथड को आप यूज़ करेंगे तो आपको परफेक्ट रिजल्ट मिलेंगे। तो गाइस इसीलिए ये लेप ब्राइड के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है। अब इसको किस तरह से यूज़ करना है उसको बहुत ध्यान से देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। कोई भी ट्रीटमेंट करने के पहले फेस को क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो मैंने यहाँ पे मिल्क लिया, उसमें थोड़ा सा मैंने नींबू डाला है, इनको अच्छी तरह से मिक्स करना है और चेहरे की सबसे पहले क्लिनजिंग करना है। जब तक आपका फेस क्लीन नहीं होगा तब तक आप कोई भी चीज़ उसके ऊपर अप्लाई नहीं कर सकते। मैंने ऑलरेडी बेसन से फेस वॉश किया था, उसके बाद मैं ये क्लिनजिंग कर रही हूँ। क्लिनजिंग हो गया है, फेस को वॉश कर लिया है। उसके बाद मैं सीधा इस लेप पे आ गई हूँ, जो लेप मैंने तैयार किया है स्पेशली ब्राइड के लिए। तो ये जो लेप है इसको आपको आपकी स्किन पे लगाना है। ये इतना ज़्यादा स्मूथ है और इतना इफ़ेक्टिव है कि एक ही यूज़ में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। आप इस लेप को बहुत ज़्यादा एंजॉय करने वाले हैं। आप ब्राइड है तो आप इसको पंद्रह दिन तक अपने फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। फ्रीज़र में भी रख सकते हैं तो इसकी बर्फ़ जम जाएगी। इसको आपको बहुत ही हल्के हाथों से मसाज करना है। गाइस जब आप इसको हल्के हाथों से मसाज करेंगे ना तो आपको इसके साथ में किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी ऑयल की या किसी जैसे शहद हम लेते, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इतना स्मूथ है क्योंकि इसमें मेथी दाना है, उसकी चिकनाहट है, तो उसकी वजह से आप जब तक चाहे तब तक इसका अच्छी तरह से मसाज कर सकते हैं। प्रॉपर मसाज करने के बाद में मैंने इसको टॉवेल से नहीं पोछा है, हाथ से थप थपा के फेस को सुखाना है। ये स्लैप थेरेपी है, हमेशा मैं अपने वीडियो में बताती हूँ कि आपको स्लैप थेरेपी का यूज़ करना है ताकि आपके स्किन का ब्लड ब्लड सर्कुलेशन बढ़े। उसके बाद हमारा स्टेप्स है, जो थर्ड स्टेप है वो है हमारा टोनिंग। उसके बाद में मैंने रोज़ वाटर, यहाँ पे कामा का रोज़ वाटर लिया है मैंने, उसको मैं अपने पूरे फेस पे लगा रही हूँ क्योंकि ये टोनिंग का काम करता है, स्किन को हाइड्रेट करता है। उसको भी थपथपा के स्किन के अंदर उतारना है ताकि आपकी स्किन अंदर से भी ट्रीट हो। उसके बाद में मैंने यहाँ पे ऑयल लिया, ये भी कामा आयुर्वेद का ऑयल है, आप नारियल तेल भी ले सकते हैं। मेरे पास ये ऑयल था इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है, आप नारियल तेल भी ले सकते हैं। उसको पूरे फेस पे अच्छी तरह से आपको लगाना है और लगाने के बाद में हल्के हाथों से इसका मसाज करना है। ये मसाज आपको बिल्कुल स्मूथली करना है, कोई भी मसाज यहाँ पे हार्श नहीं होगा। हल्के हाथों से अपवर्ड डायरेक्शन में पूरे फेस में बहुत अच्छी तरह से आप इसका मसाज कर लीजिए ताकि चेहरे को अच्छी तरह से मॉइस्चर मिल जाए, स्किन आपकी मॉइस्चराइज हो, आपकी स्किन पैक लगाने के बाद ड्राई नहीं हो, इसलिए हमने इसका बहुत अच्छी तरह से मसाज किया है। अब यहाँ पे आपका नेक्स्ट स्टेप आता है, वो जो हमने लेप बनाया है उसको आपको पूरे फेस में अच्छी तरह से लगाना है। बहुत ही अच्छी तरह से इसका लेप आप पूरे फेस में लगा दीजिए और लगाने के बाद में कम से कम आपको इसको पाँच से सात मिनट तक अपनी स्किन में रखना है, जब तक ये बहुत सूख नहीं जाता। बहुत ज़्यादा हमको सुखाना नहीं है इसको, पूरी स्किन में लगाने के बाद में इसको रखना है। ये आपकी स्किन में इतना अच्छा ग्लो लाएगा, लेकिन आप रेगुलर इसका यूज़ करोगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट दिखेगा। एक बार में भी आपको रिजल्ट दिखेगा, लेकिन हमेशा ध्यान रखिए जो भी ट्रीटमेंट होता है, जो भी चीज़ आप फॉलो करते हो उसको रेगुलर आप फॉलो करें कम से कम एक महीने तक, तब जाके आपको थोड़ा फ़र्क दिखता है, क्योंकि आपकी स्किन में जो भी प्रॉब्लम है उसको ट्रीट होने में भी थोड़ा टाइम लगता है। तो ये यहाँ पे सूख गया है, स्किन खिंचाने लग गई है। अब मान लो कि आप कुछ काम में बिज़ी हो और इसको वॉश नहीं कर पा रहे हो तो आपको यहाँ पे रोज़ वाटर या नॉर्मल वाटर स्प्रे कर देना है ताकि आपका फेस, आपका पैक जो है वो गीला रहे, ज़्यादा सूखे नहीं, क्योंकि जब पैक सूख जाता है तो स्किन खींचती है और स्किन के अंदर झुर्रियाँ पड़ जाती है। उसके बाद में हमने ल्यूक वार्म वाटर से फेस को वॉश किया है और फिर से मैं थपथपा के सुखा रही हूँ। जो स्टेप्स मैंने फॉलो किए उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना। तो इस लेप को ट्राई ज़रूर करना।
देखा कितना इजी था इसको बनाना और आया ना मज़ा आपको ये फेस लेप देख के, कुछ नई इन्फॉर्मेशन लगी ना, कुछ नई चीज़ लगी ना। ऐसा अगर आपको लगा हो कि इन्फॉर्मेशन कुछ नई थी, वीडियो में कुछ नया ऐड किया गया है या फिर कुछ चीज़ें आपके नॉलेज में नहीं है, तो फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। और सबको कमेंट बॉक्स में जो भी आप कमेंट करो उसके बाद आपको लिखना है I am beautiful, क्योंकि जब तक हम अपने आप को खूबसूरत नहीं मानते हैं तब तक कोई भी फेस लेप या कितना भी हेल्दी खाना, कुछ भी, कितने भी स्किन ट्रीटमेंट, कितना भी महंगा आप ट्रीटमेंट करवा लो पार्लर में जाके, कुछ भी आपके ऊपर असर नहीं करेगा। जब तक हम अपने आप को पसंद नहीं करते हैं, जब तक हम अपने आप को ब्यूटीफुल नहीं मानते हैं, तब तक आपके चेहरे पे निखार नहीं आ सकता। इसलिए जल्दी से इसी बात पे हंस दीजिए। और आप भी अगर इस बात से सहमत है आप भी अगर इस बात से सहमत है, आप भी ये सोचते हैं कि अपने आप को पसंद करना और खुश रहना हमारी ब्यूटी को और ज़्यादा बढ़ा देता है, हमारे कॉन्फिडेंस को बढ़ा देता है, हमारे जीवन जीने के तरीके को अलग कर देता है, तो कमेंट में फटाफट लिख के मुझे बताइए जल्दी से अगर आप इस विचार से सहमत होते हैं। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव और इसी तरह के नेचुरल चीज़ों के videos लेकर के मैं फिर से आपके पास हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए आप फटाफट इस ट्रीटमेंट को चालू कर दीजिए। मैं फिर आपको नेक्स्ट ट्रीटमेंट में दूसरे वीडियो में मिलती हूँ। तब तक के लिए bye bye and take care.